हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं किंग कॉमिक्स में लिजा सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक कॉकरोच। कॉकरोच, लेखक तरुण कुमार वाही, चित्रांकन नरेश कुमार, संपादक विवेक मोहन, कैलीग्राफी तुलाराम आजाद, स्याही सहायक तौफीक। यूँ तो मस्तिष्क सभी जीवित प्राणियों में होता है, किंतु प्रकृति ने मनुष्य को सोचने समझने की अधिक शक्ति दी है, जिसका इस्तेमाल कहीं तो मानवता की भलाई के लिए होता है और कहीं मानवता की तबाही के लिए। विकृत मस्तिष्क देने अपराधों की और विकृत व क्रूर अपराध देने ऐसे अपराधियों की जिनके लिए बनी है ये विशेष jail jail CAP, wonder crime and analysis prison, आश्चर्यजनक अपराध विश्लेषण जेल कैप। इधर पहरे पर तैनात सिपाही शायद उस शैतान पर अपनी ड्यूटी को बेकार बेकारी मानते थे। यार टीकम, समझ में नहीं आता कि हमें इस बेहोश रंगा की पहरेदारी पे क्यों लगा दिया गया है। इस हालात में तो यहाँ से इसकी आत्मा ही फरार हो सकती है। हाँ यार, मगर तेरा वक्त तो बीड़ी पीकर कट जाता है, मैं क्या करूँ? सिपाही संतराम ने बीड़ी सुलगाने के लिए तीली जलाई। तो फिर तू ऐसा कर, या तो नौकरी छोड़ दे या बीड़ी पीनी शुरू कर दे। <laughs> इसी समय प्रोफेसर आश्चर्य की सॉरी प्रोफेसर आचार्य की निगाहों में विचित्र परिवर्तन हो रहे थे। तुम्हें तो अपनी जिंदगी छोड़नी पड़ेगी। इसी के साथ जलती तीली की उस हल्की सी लौ ने भयंकर भपके का रूप ले लिया। संतराम, उफ, भक! एक चीख मारकर बेहोशी के अथाह सागर में डूब गया संतराम। इसी के साथ रंगा की बेड़ियां प्रोफेसर आचार्य की उंगली के एक हल्के से इशारे पर चट चट टूट कर बिखरती चली गई। त्रुम त्रुम त्रुम। बंधनों से आजाद होता चला गया उसका जिस्म, क्योंकि बेड़ियों से जोड़ दिए गए उन बारीक तारों के अग्रभाग में फिट था शक्तिशाली बारूद। एक झटके से उभर भी ना पाया था टीकम की दूसरे उस जबरदस्त झटके ने उसकी आंखें चौड़ी कर दी। प्रोफेसर आचार्य रंगा उर्फ कॉकरोच को लेकर कहाँ जा रहा है? और उफ, ये इतना तेज प्रकाश एकाएक कहाँ से आ गया? बल्ब आश्चर्यजनक रूप से अपनी रोशनी बढ़ा रहा था। आह, बल्ब की रोशनी से आंखें चुंधिया रही हैं। प्रोफेसर आचार्य की आंखें विचित्र अंदाज में बल्ब को घूर रही थी। ये आंखें अब हमेशा के लिए बंद हो जाएंगी। खनाक। ठीक बल्ब के नीचे खड़े बल्ब की ओर देखते टीकम की आंखों में जैसे मिर्चें झोंक दी गई हों। आह, मेरी आंख, आह! बल्ब के पतले कांच के सैकड़ों महीन टुकड़े उसकी आंखों से लहू टपकाते चले गए। उसी समय जेल के प्रमुख द्वार पर मचा हंगामा। प्रोफेसर आचार्य, मगर प्रोफेसर आचार्य तो अंदर जा चुके हैं। क्या बकते हो? मेरे लैब असिस्टेंट पर न जाने कैसे तेजाब गिर गया था। उसे हॉस्पिटल पहुंचाने के बाद मैं जब उस नियत स्थान की ओर चला जहां से कि हमें कैब पहुंचना था, तो रास्ते में बड़े ही रहस्यमय ढंग से मेरी कार का एक्सीडेंट हो गया।
किसी तरह टैक्सी पकड़कर यहाँ पहुँचा तो तुम कह रहे हो कि प्रोफेसर आचार्य आ चुके? नॉनसेंस, अपने अधिकारियों से मेरी बात कराओ। कुछ गड़बड़ लगती है साहब। उसी समय कैब की पूरी इमारत अपने जीवन काल में प्रथम बार गूंज उठी खतरे के तेज सायरन से। अंदर मची थी भगदड़। सेल नंबर दस के कैदी को कोई बदमाश प्रोफेसर आचार्य के रूप में फरार कराने की चेष्टा कर रहा है। उस चौराहे पर ठिठक कर रुक गए सुरक्षाकर्मी। वैरा शूट हिम! गन व रिवॉल्वर तो उठी उनकी, लेकिन ब्लास्ट हुआ ना वहाँ। ओह, बल्ब अपने अपने आप कैसे टूट गया? सेल नंबर दस वाली गैलरी पूर्णतः अंधेरे में डूबी है साहब। थाए थाए, टॉर्च टॉर्च जलाओ, फायर, आई से फायर। कोई आ तक न गूंजी और एक ने अंधेरे में उजाला करने के लिए जैसे हिमाकत सी कर दी। फक! जलते हुए लाइटर की आग बम की तरह फूटी थी और ये चमत्कार था अंधेरे में कंचों के समान चमकती प्रोफेसर आचार्य और प्रोफेसर तुलिप की आँखों का, जो हवा के झोंके की तरह इस सदी के सबसे खतरनाक अपराधी रंगा और कॉकरोच को कंधे पर लादे जा रहा था। इंसान से नन्हे कॉकरोच में बदल जाने की जो शक्ति मैंने इसे दी थी, अब उससे लाभ उठाने का समय मैं हरगिज नहीं चूक सकता। ओह, ये तो कॉकरोच के लिए भागा जा रहा है। रुको, हमें भी आज़ाद करवा दो। एक रिवॉल्वर भी वह अपने कब्जे में कर चुका था। गैलरी का वह मोड़ मुड़ते ही उसे ठिठक जाना पड़े। अरे मगर रंगा कहाँ है? Don't move. रंगा नहीं, कॉकरोच कहो। किल दैम कॉकरोच। मुझे जेल में कैद करते समय नहीं सोचा था कि जब मैं आज़ाद हो जाऊँगा तो तुम्हारा क्या हाल करूँगा। ताक! तभी गूंज उठी बीसियों और कदमों की आवाजें, जिनसे निपटने के लिए तैयार था कॉकरोच। काक! सावधानी, सॉरी, दुनिया की सर्वाधिक सुरक्षित जेल भी कॉकरोच को कैद करके नहीं रख सकती। तभी कॉकरोच बदल गया नन्हे कॉकरोच में। अब तुम मुझे नहीं पकड़ सकते। जल्दी करो कॉकरोच। कॉकरोच भी नकली प्रोफेसर आचार्य के पीछे पीछे गटर में समा गया। प्रोफेसर तुलिप ने एक बार फिर मेरी मदद की है। उधर वह मोड़ मुड़ते ही तेजी से सरसराकर उस नाली की ओर बढ़ते कॉकरोच पर पड़ी एक पुलिसकर्मी की निगाह। वह रहा, वह कॉकरोच में बदल गया है। एक ने प्रचंड शक्ति व फुर्ती दिखाते हुए वहीं पड़े डस्टबिन को उठाकर उल्टा करके कॉकरोच पर रख दिया। पकड़ा गया। लल्लू राम से होशियारी दिखाने के पहले भी बहुतेरे अपराधियों ने कोशिश की, मगर किसी की एक ना चली मेरे आगे। बदहवास से पहुँचे जेल अधिकारी। सर, रंगा ने कॉकरोच में परिवर्तित होकर फरार होने की चेष्टा की थी, मगर लल्लू राम की होशियारी से पकड़ा गया। ओ, मगर वो नकली प्रोफेसर आचार्य कहाँ गया? लेकिन बाहर कोई प्रतीक्षारत था। तुम? हाँ, लिजा। गटर में पुनः कॉकरोच मानव में बदल चुके कॉकरोच के सामने अप्रत्याशित रूप से आ गई थी liza. गोपीचंद सेल नंबर दस में तैनात था। ये बात इंस्पेक्टर काले से पता चलते ही मैं सीधे यहीं चली आई, क्योंकि मैं समझ चुकी थी कि गोपीचंद को यातना देने वाले और नकली प्रोफेसर आचार्य ने गोपीचंद से तुम्हारी कैद की स्थिति की ही जानकारी ली होगी।
ओह, कॉकरोच, तुम्हारे फरार होने की सारी कोशिशें को, कोशिशों को विफल करने अब आ पहुँची है लिजा। तुझसे मैं यहाँ नहीं निपटूँगा लिजा, क्योंकि ये समय हमारे मुकाबले के लिए मुनासिब नहीं है। उफ, इससे निपटकर जल्दी आओ कॉकरोच। कॉकरोच स्टार्ट खड़ी उस वैन में सवार हो गया। मैं जानता था कि तुम मुझसे निपट लोगे, मगर कौन थी वो? लिजा, जिसने मुझे जेल पहुंचाया था। खटाक। मगर इसका क्या करें कि इस बार उनका पाला लिजा से पड़ा था। क्लिक। इस बार कॉकरोच अकेला नहीं है। लिजा ने पुनः दबोच कर कॉकरोच को स्ट्रेचर पर पटक दिया। कॉकरोच, तू क्या समझा था कि मैं तेरा पीछा इतनी आसानी से छोड़ दूँगी? उफ। कॉकरोच ने मेडिकल बॉक्स को लिजा के सिर पर पटक दिया। ताक। उफ। मछली की तरह लिजा की पकड़ से छूटकर कॉकरोच ने इस बार लिजा को स्ट्रेचर पर पटक दिया, जबकि लिजा को अपनी आँखों के आगे रंग बिरंगे सितारे नाचते महसूस हो रहे थे। इसी पल वैन ने शायद सड़क के बीच पड़े किसी गड्ढे में धंसकर एक तेज झटका खाया। उस झटके और कॉकरोच से संयुक्त प्रयासों के परिणाम स्वरूप ढलान पर तीव्र गति के साथ लुढ़कता चला गया स्ट्रेचर। ओ नो! स्ट्रेचर को रोक पाना तो निश्चित रूप से मुश्किल ही था। उधर से ट्रक ड्राइवर को भी इस विचित्र वाहन को देखकर जितने समय में ब्रेक लगाने की सोच पाता, उतने समय में ट्रक और स्ट्रेचर आलिंगनबद्ध होते चले गए। आखिर कॉकरोच निकल भागने में सफल हो ही गया। तीस दिनों में ये मेरा आठवां एक्सीडेंट है। अगर मैं ऐसी एक्सीडेंट करता रहा तो एक दिन गिनीज बुक वाले ज़रूर मेरे घर तक पहुँच जाएँगे। भड़ा! सेंट्रल जेल की सेल नंबर दस के सामने, सॉरी, अब यहाँ रुकने से कोई लाभ नहीं। सेंट्रल जेल की सेल नंबर दस के सामने मौजूद था इंस्पेक्टर काले। साहब, इसने फरार होने की चेष्टा की थी, मगर मैंने इसे फ़ौरन डस्टबिन के तले दबोच लिया। देखो कैसे पड़ा है। <laughs> ओ, तुम्हारा नाम क्या है? लल्लू राम साहब। अपने नाम की तरह तुम हमेशा लल्लू ही रहोगे। लल्लू राम, इसे निकाल कर फेंक दो, क्योंकि लिजा का मैसेज मुझे मिल चुका है। यह असली कॉकरोच है। रंगा यहाँ से फरार हो चुका है। जिस समय उधर वह अफरा तफरी मची थी, उसी समय किंग सिटी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सर, बोस्टन से आ रहे विमान में जिस यात्री की हार्ट अटैक के कारण मृत्यु हो गई थी, यह उसका सामान है। इसे खोलो। इसकी चाबियाँ भी उस व्यक्ति जॉन के कोट की जेब में ही मिल गईं। कपड़े, कैमरा, एक रिस्ट वॉच, सिगरेट के पैकेट्स और और सर ये क्या है? कांच के इस बर्तन का आकार मिसाइल बम जैसा है, मगर सर ये है क्या? और जब पता चला कि वह क्या है तो होश उड़ गए सबके। ये सचमुच बम है। <clears throat> सॉरी, वायरस बम। उसमें प्लेग जैसे विषाणु भरे और उतने विषाणु किसी समूचे देश को तबाह करने की क्षमता रखते हैं। इस वायरस बम को फ़ौरन कहीं सुरक्षित किया जाना चाहिए। और उस वायरस बम के लिए सर्वाधिक सुरक्षित स्थान था वह वॉल्ट, जिसमें मौजूद था प्राचीन काल के राज, प्राचीन काल के राजा अंगोरा का खजाना, जिसमें शामिल वस्तुओं को देखकर ही लगता था कि तब के लोग जादू व तंत्र मंत्र शक्तियों में कितना विश्वास रखते थे। जबकि इस खबर से कहीं बेचैनी फैल रही थी। क्या जॉन विमान में ही हार्ट अटैक से मारा गया? और, और, और वायरस बम? उसे कस्टम वालों ने अपने कब्जे में ले लिया है डिकोस्टा साहब।
और अब बम, और वह बम मिनी टावर नाम से प्रसिद्ध इमारत में, यानी शहर के सर्वाधिक सुरक्षित वॉल्ट में रख दिया गया है। नहीं, मुझे वह चाहिए। वह वायरस बम मुझे किसी भी कीमत पर चाहिए, वरना मेरी सारी योजना पर पानी फिर जाएगा। पीटर, यहाँ से किसी कुख्यात कुख्यात बदमाश को इस काम के लिए अरेंज करो। रुपयों की फ़िक्र मत करना, काम होना चाहिए। मैं एक ऐसे बदमाश टोनी ब्रिगेंजा को जानता हूँ, डिकोस्टा साहब, जो ये काम आसानी से कर सकता है। प्रोफेसर भास्कर, जो परमाणु बम के रेडियोधर्मी विकिरण, रेडियो एक्टिविटी से बचाव के अपने प्रयोग में जुटे थे, कुख्यात और पेशेवर हत्यारे रंगा ने उन्हें वहाँ पहुंचकर कत्ल कर डाला। लेकिन उस प्रयोग की पूर्ण कामयाबी शायद उनके नसीब में नहीं लिखी थी। दुर्भाग्यवश, सॉरी, दुर्घटनावश संपूर्ण लैब में रेडियोधर्मी विकिरण फैल गया और आईएसआई एजेंट के अड्डों पर रंगा आश्चर्यजनक रूप से बदल गया कॉकरोच मानव में। और यह परिवर्तन रंगा में हुआ रेडियोधर्मी से नहाए किसी कॉकरोच द्वारा रंगा को काट लेने से। अपनी ताकत के बल पर रंगा अब रंगा से बन गया कॉकरोच। अपने दुश्मनों का खात्मा करके कॉकरोच वहाँ से जैसे ही निकलने लगा, हा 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 हा, अब रंगा के पास जो ताकत है वो उसे अपराध जगत का शहंशाह बना देगी। आज से मैं कॉकरोच हूँ कि उस पर एक अज्ञात शक्ति का हमला हुआ और वो कॉकरोच मानव में, मानव से परिवर्तित हो गया नन्हे से कॉकरोच में। यानी कि उसे मिल गई एक और अद्भुत शक्ति, नन्हे से कीड़े में बदल जाने की भी शक्ति। अब रंगा के तीन रूप थे और उसमें तीसरा परिवर्तन लाने वाला शख्स उसके सामने खड़ा था। कौन हो तुम? प्रोफेसर तुलिप। मैं तंत्र मंत्र और टेलीपैथी जैसी कई विद्याओं का ज्ञाता हूँ। तुम्हारी शक्ति को पहचान करी मैंने तुम्हें नन्हे कॉकरोच में बदल जाने की शक्ति दी है। प्रोफेसर तुलिप की सुर्ख आँखों में बला की सी चमक थी। कॉकरोच, मुझे एक काम के लिए तुम्हारे जैसे ही शक्तिशाली व्यक्ति की ज़रूरत है और उस काम को तुम्हारे अलावा कोई आसानी से नहीं कर सकता। इस काम के लिए तुम्हें भरपूर पैसा मिलेगा। मैं तुम्हें सोचने के लिए तीन दिन का समय देता हूँ। तीन दिन बाद मैं स्वयं ही तुमसे संपर्क करूँगा। ये मेरा पता कहाँ से ढूंढेगा? तीन दिन बाद। ओह, लेकिन मैं तुम्हें अधिक समय तक जेल में नहीं रहने दूँगा। कहते हुए प्रोफेसर तुलिप ने कॉकरोच की ओर देखा। कॉकरोच, मुझे तुम्हें जेल से निकालने के लिए सिर्फ़ समय की प्रतीक्षा थी जो आज पूरी हो गई। अब बोलो, क्या तुम वह काम करोगे? और उसके बाद भी तुम चाहो तो मेरे साथ काम कर सकते हो। हम दोनों अपनी मिली जुली शक्तियों से अपराध जगत के शहंशाह बन सकते हैं। प्रोफेसर तुलिप, जेल में ज़िंदा होते हुए मैं एक लाश था। तुमने मुझे उस कैद से निकालकर एक नई ज़िंदगी बख्शी है। बताओ, तुम्हें मुझसे क्या काम है? मैं उसे पूरा करने के लिए अपनी जान पर भी खेल जाऊँगा। गुड, मुझे तुमसे ऐसी जवाब की अपेक्षा थी। अब सुनो, प्रोफेसर तुलिप ने कहना शुरू किया। ये पुस्तक 2000 वर्ष पुराने इतिहास को बताती है। इसके अनुसार उस समय ताम्र नामक कबीला तंत्र मंत्र व जादुई शक्तियों के लिए कुप्रसिद्ध था। अपनी तंत्र मंत्र की शक्तियों के बल पर कबीले का राजा अंगोरा लोगों पर जुल्म ढाया करता था। मतलब की बात बताओ प्रोफेसर तुलिप। देखो, ये है तांबी नामक वो मूर्ति जिसका धारक काले जादू व दूर मारक शक्तियों जैसे टेलीपैथी का मास्टर बन सकता है।
अभी मैं टेलीपैथी के बल पर छोटे मोटे काम ही कर पाता हूँ, जैसे बल्ब को आँखों के इशारे से तोड़ डालना या दूर कहीं जलती हुई लौ को भड़का डालना। मगर इस मूर्ति का धारक बनते ही मैं टेलीपैथी से कई बड़े कार्य भी अंजाम दे सकता हूँ, जैसे मस्तिष्क द्वारा किसी भारी वस्तु को भी नियंत्रित करके उठा लेना, नदी का रुख बदल डालना। अभी पिछले दिनों पुरातत्व विभाग को खुदाई में मिले राजा अंगोरा के खजाने में ये मूर्ति भी मिली है और इसकी इंपॉर्टेंस देखते हुए इसे भी संपूर्ण खजाने के साथ बेहद सुरक्षित वॉल्ट में रखा गया है। और तुम्हें यह मूर्ति चाहिए? हाँ, सिर्फ़ मूर्ति, क्योंकि अगर ये मूर्ति मेरे हाथ लग जाए तो खजाने के ढेर तो हम पलक झपकते ही लगा लेंगे। और अब मैं तुम्हें इसकी सुरक्षा व्यवस्था के बारे में बताता हूँ। मिनी टावर के नाम से प्रसिद्ध थी वह इमारत, जिसके चप्पे चप्पे पर मौजूद थे विशेष ब्लैक कमांडोज। इसी इमारत में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के भी के साथ मौजूद था वहाँ वह वोल्ट, वॉल्ट, जहाँ राजा अंगोरा का खजाना रखा गया था। इसके प्रथम द्वार के खोलने के लिए कंप्यूटराइज कार्ड की आवश्यकता होती है, जिसे जब तक द्वार के निकट बनी जगह में इंसर्ट न किया जाए द्वार नहीं खुलता। यह लक्ष्य तक पहुँचने का प्रथम द्वार है, जिसमें अवैध प्रवेश के साथ ही अलार्म घनघना उठता है। इसी कक्ष से आगे जाने के लिए दूसरा द्वार है। यह वॉल्ट तक पहुँचने का दूसरा दरवाज़ा है, जिसकी एक दीवार में दूसरी दीवार तक नंगी आँखों से दिखाई न पड़ने वाली नंगी व महीन तारों का लॉन टेनिस जैसा जाल बिछा हुआ है। यानी पाँव आगे बढ़ते ही काम तमाम। और अब आगे है स्पॉट थ्री, जहाँ एक चौकोर लंबी सुरंग है, जिसमें मौजूद क्लोरोफॉर्म वेपर्स के बीच तीन मिनट की मौजूदगी ही मौत का कारण बन सकती है। स्पॉट फोर, जहाँ है जिस्म का पहला, सॉरी, जिस्म का खून जमा देने वाला तापमान, जहाँ दस सेकंड गुजारने भी असंभव है। और स्पॉट फोर के बाद स्पॉट फाइव अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ लगा है प्रकाश संवेदनशील यंत्र। पिक पिक, प्रकाश संवेदनशील यंत्र क्या है? मनुष्य की आँख के रेटिना में शंकु तथा छड़ दो प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं। छड़ आकार की कोशिकाएँ आँखों पर पड़ने वाले प्रकाश को संतुलित करती हैं और शंकु कोशिकाओं के कारण आँखें रंगों की पहचान करती हैं। प्रकाश संवेदनशील यंत्र के कंप्यूटर में एक विशेष व्यक्ति की आँखों के चित्र भर दिए गए हैं। प्रत्येक व्यक्ति की आँख में ये छड़ और शंकु अलग अलग संख्या में होते हैं, जिन्हें साधारण अवस्था में पढ़ पाना असंभव है। लेकिन कंप्यूटर सामने वाली आँख को देखकर फ़ौरन बता देता है कि सामने वाली आँखें वही हैं कि नहीं जिनके चित्र उसमें भरे गए हैं। इस प्रकार यह दरवाज़ा तब तक नहीं खुल सकता जब तक कि वे दो आँखें उस कंप्यूटर के सामने से होकर ना गुजरें। इधर उस लाश ने इंस्पेक्टर काले के मस्तिष्क में मचा दी थी सनसनी। ओह, ये लाश तो मिनी टावर के असिस्टेंट सिक्योरिटी कमांडो की है, जिसके शरीर पर जलती हुई सिगरेट या बीड़ी के दागों के अलावा यातना के अन्य निशान भी मौजूद हैं। लाश कैब के सेल नंबर दस के सुरक्षा कर्मचारी गोपीचंद की याद क्यों कर, करा रही है मुझे, जिसकी सूचना मुझे लिजा द्वारा मिली थी। लाश से संबंधित वह समाचार सांध्य टाइम्स में प्रकाशित हुआ, जिसे पढ़कर श्रेया भास्कर की आँखें विचित्र अंदाज में सिकुड़ गई थीं। एक और वैसी ही लाश, तो क्या कैब की तरह मिनी टावर में भी कोई गुल खिलने वाला है? अब उसका काम लिजा के रूप में तुरंत शुरू हो जाना ज़रूरी था।
मिनी टावर की सुरक्षा व्यवस्था बहुत ठोस मानी जाती है। शायद मैं खामा ही परेशान हो रही हूँ। मिनी टावर के सिक्योरिटी चीफ, जिन पर संपूर्ण वर्ल्ड की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी थी और जिनकी सुरक्षा की ज़िम्मेदारी थी कमांडो एन मलहन पर, जो साई की तरह हरदम उसके साथ रहता था, सिवाय एक जगह के, जहाँ लाख इंसेक्टिसाइड के छिड़काव के बावजूद भी ये गंदे व ढीठ प्राणी कहीं ना कहीं डिस्ट्रीब्यूटर हो ही जाते हैं। कमाल है, चीफ ने बहुत देर लगा दी, मुझे भीतर जाकर देखना होगा। आँखें अपने कटोरों से उबलकर जैसे बाहर को आ गई। चीफ, उफ! चीफ की दोनों आँखों की जगह दिखाई पड़ रहे थे खून से लिसड़ दो गड्ढे। भला किसी फुर्ती का परिचय देते हुए कमांडो एन मलहन उन बंद दरवाजों पर अपनी गन खाली करता चला गया। लेकिन कोई चीख न उभरी। अलबत्ता संपूर्ण मिनी टावर की सुरक्षा व्यवस्था में हड़कंप ज़रूर मच गया। गोलियों की आवाज़ें? उफ! पहुँचा हुआ था वहाँ इंस्पेक्टर काले भी, और वहाँ पहुंचकर जैसे सबको काट मार गया। उफ! चीख पड़ा इंस्पेक्टर काले। वॉल्ट रूम में कोई प्रवेश ना कर पाए, चप्पे चप्पे पर फैल जाओ और वॉल्ट रूम से संबंधित सभी कैमरे वॉल्ट रूम के चप्पे चप्पे पर नज़र रखें। कोई मूव। मिस्टर खुल्लर को फ़ौरन हॉस्पिटल पहुँचाने का निर्देश देकर वह खुद नियंत्रण कक्ष की ओर दौड़ पड़ा और ये था नियंत्रण कक्ष। टीवी कैमरों से वर्ल्ड के सभी स्पॉट्स के चप्पे चप्पे को निगरानी करवाओ। नन्हे से गंदे प्राणी को कहीं भी प्रवेश के लिए लंबे चौड़े द्वार की आवश्यकता नहीं होती। यही एक पतली सी दरार ही काफ़ी है। उस चिन्नक से प्राणी के फर्श पर आगमन से भला अलार्म की सेहत पर क्या असर पड़ता था? मुझे अब वह मूर्ति लूटने से कोई नहीं रोक सकता। <laughs> घातक करंट से युक्त बारीक व अदृश्य तार भला उसका क्या बिगाड़ लेते। ये सारी व्यवस्था किसी मानव चोर या लुटेरे के लिए बनाई गई है और सचमुच इन व्यवस्थाओं के रहते उसके लिए यहाँ प्रवेश करना ही मौत को दावत देना है। काश सुरक्षा व्यवस्था बनाने वाले को मेरा भी ध्यान रहा होता। <laughs> ओ, स्पॉट तीन सामने। और स्पॉट तीन में प्रवेश से पूर्व मेरा मानव रूप में आना निहायत ही ज़रूरी है, क्योंकि स्पॉट तीन में मौजूद क्लोरोफॉर्म वेपर्स नन्हे कॉकरोच की सेहत के लिए बेहद खतरनाक है। इधर कंट्रोल रूम में मौजूद एक एक शख्स उस वक्त चौंक पड़ा। ये अजीबो गरीब प्राणी स्पॉट तीन तक कैसे पहुँच गया? ये ये तो कॉकरोच है। उफ। स्पॉट तीन की क्लोरोफॉर्म वेपर्स युक्त लंबी चौकोर सुरंगों में भागता चला गया कॉकरोच। सारी सुरक्षा व्यवस्थाएँ मेरे आगे बौनी साबित होती चली जा रही हैं। स्पॉट तीन की सुरंग को पार करने में उसे कोई मुश्किल पेश नहीं आई। स्पॉट थ्री के बाद स्पॉट फोर। किट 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 किट। उफ, यहाँ तो मानव रूप में होने के कारण मेरा लहू जमा जा रहा है। जल्दी से जाऊँ, नन्ना कॉकरोच। स्पॉट फोर की चिलचिलाती ठंड में से होकर कॉकरोच आगे बढ़ता चला गया। उफ, अगर और कुछ क्षण भी मैं मानव रूप में रहता तो मेरा लहू ज़रूर जम जाता। आर्थ्रोपोडा श्रेणी के इस कीड़े कॉकरोच पर अत्यंत ठंडे वातावरण का भी कोई असर नहीं होता।
कंट्रोल रूम में हर एक चेहरे पर स्तब्धता छाई हुई थी। ये चाहे सारी सुरक्षा व्यवस्थाएँ लांग कर पहुँची क्यों ना जाए, मगर एक व्यवस्था से बच नहीं पाएगा। स्पॉट फाइव द्वार में प्रवेश कर गया कॉकरोच। स्पॉट फाइव, जिसमें प्रवेश के बाद कॉकरोच पुनः मानव रूप में बदल गया था और ये लॉकर का दरवाज़ा तभी खुलेगा जब प्रकाश संवेदनशील यंत्र से होकर गुजरेगी वे दो आँखें, जिनके चित्र इसके कंप्यूटर में दर्ज हैं, और वे आँखें मैं अपने साथ लाया हूँ। उफ, प्रकाश संवेदनशील यंत्र भी ये ना पकड़ पाया कि वे आँखें अब अपने चेहरे से जुदा हो चुकी हैं। पिक पिक, खुलता चला गया वह द्वार। वाह, अंदर था राजा अंगोरा का विशाल खजाना। इस खजाने से मुझे कोई सरोकार नहीं, मुझे चाहिए वो मूर्ति जो कि इस सेफ में। इसे खोलने के लिए सूक्ष्म डायनामाइट छड़ द्वारा इसका लॉक तोड़ना होगा। सक्षम, सॉरी। लॉक के अलावा इस विस्फोट का असर सेफ में कहीं अन्यंत्र नहीं हुआ था। सेफ में से वह बॉक्स उसने बाहर खींच लिया। इस बक्से में ही होनी चाहिए वह मूर्ति। बक्से को खोलने के लिए उसके लॉक की ओर उसने हाथ बढ़ाया, मगर उस क्षण उसकी ये इच्छा पूर्ण ना हो पाई, जबकि किक, ओ ये क्या, अप्रत्याशित रूप से उछला था कॉकरोच। लिजा तुम यहाँ? मिनी टावर के असिस्टेंट कमांडो की लाश मिलने की खबर पड़ते ही मैं समझ गई थी कि यहाँ की सुरक्षा व्यवस्था भी अब गोपनीय नहीं रही, और तब मैंने चीफ मिस्टर खुल्लर के साथ मिलकर ये योजना बनाई और तुम्हारी प्रतीक्षा मैं यहाँ करने लगी, क्योंकि मैं जानती थी कि अगर यहाँ से चोरी की कोशिश तुम करने वाले हो तो तुम्हें सिर्फ मैं ही रोक सकती हूँ। जब मुझे यहाँ तक आने से कोई नहीं रोक सका तो तुम अब मुझे यहाँ से जाने से कैसे रोक पाओगी लिजा? लिजा तेजी से पहले दीवार पर रहेंगी, फिर दीवार से छत पर और छत से वह कूदी कॉकरोच पर। इसे वह बक्सा चाहिए जिसमें उस मूर्ति के साथ है वायरस बम का बैग भी। कॉकरोच के सीने पर लिजा के नाखूनों ने खींच दी पाँच रक्तिम लकीरें। खड़ाच! कॉकरोच, कैप में जो स्थान तुम खाली करके कर आए हो, दोबारा तुम्हें वहां पहुंच कर पहुंचा कर रहूंगी मैं। भयानक ढंग से चिंगाड़ कर कॉकरोच लिजा पर झपटा और उसे दबोच कर अपने खूनी दांत उसने बढ़ाए उसकी गर्दन की ओर। ये दूसरी बार ऐसे समय में मेरी राह में रुकावट पैदा कर रही है जबकि मैं कामयाबी के निकट हूँ। अगर ये उस बक्से को ले जाने में सफल हो गया तो पूरी मानवता खतरे में पड़ जाएगी। तड़ाक! छिपकली हमेशा कॉकरोच पर भारी पड़ती है। कॉकरोच क्रोध से फुफकारते हुए कॉकरोच ने लिजा को दीवार पर उछाल फेंका। कॉकरोच को वो मूर्ति चाहिए या वायरस बम या दोनों? थाप! लिजा छिपकली के समान दीवार पर जा चिपकी थी। इधर कॉकरोच पुनः उस बक्से पर झपटा और अब ये देखने का समय नहीं है कि मूर्ति इसमें है या नहीं, मगर ये तय है कि यह बक्सा वही है जिसमें मूर्ति रखी होने की बात मुझे प्रोफेसर तुलिप ने बताई थी। लिजा अब और भी खौफनाक रूप में उसके सामने थी। उस बक्से को वहीं रख दे कॉकरोच, क्योंकि अभी तेरी और मेरी जंग समाप्त नहीं हुई है। तेरी और मेरी जंग समाप्त करने के लिए ये जलती तीली काफ़ी है। कॉकरोच की उस हरकत का मतलब शीघ्र ही लिजा की समझ में ना आया। लिजा के चेहरे पर आश्चर्य के ढेरों भाव प्रकट हुए। उफ, ये लौ अपने आप कैसे मेरी ओर बढ़ रही है?
ये चमत्कार है प्रोफेसर तुलिप की टेलीपैथी शक्ति का जो मुझसे अपना मानसिक संबंध जोड़े हुए है। लिजा ने दीवार से खींच ली सोने की तारों की बुनी कलात्मक राजा अंगोरा की दरी। आग से बचने का इंतज़ाम ही मुझे पहले करना होगा, मगर इसे ये शक्ति कहाँ से मिली? इधर जलती तीली को फेंक भाग खड़ा हुआ कॉकरोच। अगर तू जलकर मरने से बच गई तो तुझसे जल्दी मिलूँगा। तब तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा, लिजा। वॉल्ट में तीली बुझते ही आग भी स्वयं ही बुझ गई। ये तो टेलीपैथी का चमत्कार था। कॉकरोच के पास ये शक्ति हरगिज नहीं हो सकती। इसका मतलब कि कॉकरोच की रिहाई में जिस नकली प्रोफेसर आचार्य कहा था, वह उस शक्ति का वह उस शक्ति का ज्ञाता है और अब निर्विवाद रूप से यह सिद्ध हो गया कि कॉकरोच को राजा अंगोरा की वह मूर्ति ही चाहिए। लेकिन उसी बक्से में वह वायरस बम भी तो है। क्या कॉकरोच को उसके बारे में मालूम है? स्पॉट फोर पर लिजा झपट पड़ी थी कॉकरोच पर, लेकिन उफ, कॉकरोच कीड़े का रूप धरकर निकला जा रहा है। लिजा, शायद तू भूल गई कि तू छिपकली है और अत्यंत ठंडी जगह तेरे लिए घातक है। सच <coughs> सॉरी, सचमुच ठंड छिपकली के लिए असहनीय है, इसलिए छिपकलियाँ सर्दी में दिखाई नहीं पड़ती। जूड़ी की मरीज़ की तरह थर थर कांपने लगी थी लिजा। लिजा की नसों में दौड़ता लहू जैसे जमने लगा था। आह, मेरा सारा शरीर करता जा रहा है, लेकिन अगर इस समय मैं हिम्मत हार गई तो कॉकरोच मेरे हाथ से निकल जाएगा। ओह, अगर कहीं मैं, अगर कहीं भूल से भी कॉकरोच के हाथों से वायरस बम छूट कर छूट फूट गया तो गजब हो जाएगा। बर्फ़ की परत में कैद होने लगी वो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं कॉकरोच के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।